हलो आज में आपको मैनिया, उन्मा, हर्षवाई इसके बारे में जानकरी देने वाला हूं जो भीमारी में आदमी एकदम ऐसा बहुत जादा बात्चित करना जलू करते हैं, तो इसका स्ववाज पहले से, वो ऐसा समय मिलने वाला, हसी मजा करने वाला या सबसे बात्चित करने माला रहता है, इसको ओल्लिया है। परसनेल्टी। तो ये कोई भी उमर में बिमारी आ सकती है, पुरू शेक्स तरी को इसको भी सरी की बिमारी है मतलब ऐसा उसमें कोई फरक नहीं है। मंगर ये माता पीताजी कोई बिमारी है तो बच्चों में बिमारी आने की संभावना ज्यादा होती है। इसमें होता गया है कि विक्ति काफी जोर जोर से बोलना चालो कर देता है। बातचीत करना चालो कर देता है। बहुत लोग पहचानते हैं। मेरा तो बैंक बैलन्स बहुत है, मैं करड़ोपती हूं। तो ऊदा है के नहीं, मेरा ये आम्दर पहिचानका है, ये खादार पहिचानका है। प्रिकुछ लोग को दिने, मैं तो खासदारी हूँ, उनका तो पी-ए हूँ, या भी इलेक्शन में मैं लड़ने वाला हूँ, या प्राइम मिलिश्री के साथ में मेरे संबंध हैं, ऐसा वो बड़ी-बड़ी बाते करेगा, और ये बाते जब करता हैं तो उससे बात करने में मतला अपने कुछ मज़ा आता है, वो अधम उसमें एंजॉय कर सकते हैं, तो इस तरह से वो बाते करता हैं, और वो एक बात से दूसरी बात तक, दूसरी बात से तीसरी बात तक, मतला ऐसा flight of ideas, मतला वो उससा उड़ां भरता है हूँ, उसके वीचार जोएसे इतने फटाप और फटापड बदलते जाते हैं, और ये वेक्ति को अपना कहना, खुत का कहना, ऐसा रखता है कि मैं जो बुर्रों वो ही सही है, डॉमिनेट करता है रोगों के उपर, पर अपना कहना मानना चीह, ऐसा उसको लगता है, कोई पी उसका विरोद करता है, तो वो उसको, मतला जंजन मोल लेंगा, जगडा कर लेंगा, उसको प्रिशर डालेंगा, और वो खुत का ही जो है, वो बराबर ऐसा रोलेंगा, ये एक्ति पहसा के बहुत खर्चा करता है, बहुत पहसा करता है, मतलो कहीं से में जाके उधार माल लाएंगा, अपने पैचान से वो बोलना, तो कुष लोग बड़े-बड़े सवधय कर दालते हैं, या बड़े सवधय मतलब खरीबते हैं, या बेज दालते हैं, बड़े अच्छे कपडे पहनेंगे, बहने लायेंगे, अंगुठियां, नेकलेट, और ऐसा मतलब बहुत ही कपड़े भेहनेंगे, बहुत मतलब शान्शोप करेंगे, अवरते जो है वो एकदम बहुत ही ज्यादा मेकप कर लेंगी, और वो लोगों को अपना अपना जो प्रेजन्स है, वो बताते हैं, कि तो मैं प्रेजन्ट हुआ, ऐसा इस तरह, इसमें जतना ज्यादा प्रिशर आप स्पीच रहता है, मतलब बोलने का प्रिशर ज्यादा रहता है, फ्लाइट रहती है, मतलब एक विचार से दूसरी विचार तक उड़ा लेता है वो, और फिर कभी-कभी इतना हो जाता है, कि फिर उसका बोलना भी हमको समझ में नहीं है, उसमें एनरजी इतनी जागा रहती है, कि वो बहुत एनरजी, मतलब घंटा-दो-घंटा वो सोता है, और घंटा-दो-घंटा सोनने के बाउजुद भी वो बहुत ही दिनवर एक्टुर है, घुमेंगा, अफिरेंगा, एक गावबाह में जाएंगा, वहां बड़े-बड़ लोगों से बात करेंगा, बड़े-बड़े साओदे कर लेंगा, पैसा खर्च करेंगा भारगावा जाके, या फोल्बिलर खरी लेंगा, तो इस भी करेगा हो, और बहुत काफी एनरजी उसमें रहती है, किसी से भी बात करना, वैली मिलना, फिर लोगों को पार्टियां दे खाना किलाना, शराब पिलाना, कुभी शराब पिना चालू कर जयता है, लोग ऐसी सारे हरकते कि लोग घर के परेशान हो जाते हैं, इसका करना के, पहले थोड़ा जादा बात करने माला वेक्ती, अभी बहुत जादा बात करने लगता है, और वो कम मांसिक समस्या बन जाती जब मालूं पड़ता है, तो समस्या बहुत जादा गंबिर रूप धरण किया रहता है, अब इसका इलाज क्या है? तो इसका इलाज जो है, वो मनोचिकिस्त्र के पास में जाके ही, सैकेडिस्के पास में जाके इसका इलाज करना जरूरी है, इसमें दबाईयन है, जैसी तो जड़ा शान्त हो जाता है, सोता है, इसमें जासा खाना खाने के उसको इच्छा कम होती है, तो अभी सोने के बाद में खाना भी खाना ठीक चलू कर देता है, और उसका जो प्रेशर है, काम करने का प्रेशर, पाती करने का प्रेशर, वो जड़ा लेता है, तो वो शान्त ह मूर चाहिभा करें के चाहिए निए घावको से में स्केसिनान您ा नहीं विसाराओक इसारा हो फिर च्रकल प्लु पर सब्रून करें कि women' तो इसको पकड़ना, बानना भी पढ़ाईगा, मतलब इतना भी कभी कभी ज्यादा हो जाते हैं, मेरे पास में काफी सारे ऐसे पेशन्ट आते हैं, कि वह चार-चार, पाच-पाच लोग उसको पकड़ते तो उससे कंट्रोल नहीं होता हूं, उसको बान के लाते थे लोग, ज देन में हमारे होता है, मस्तिष में दोपामीन होता है, तो दोपामीन लेवल या नौरिपिनेफिरिन लेवल या सेड़ाई लेवल ज्यादा होने से बिमारी होती है, ऐसा रिसरच में बोला गया है, तो दोपामीन लेवल या नौरिपिनेफिरिन लेवल को कम करने के लिए दवाई दी जाती है, और भावना सुन्तुन दवाई देने के बाद में वो ठीक होता है, मगर यह बहुत ज्यादा वाइलन्ट है, बहुत ज्यादा एक्साइटेड है, तो फिर उसका इलाज करना जरूरी है, शाप ठीटमेंट से, उसको मैंने बहुत है, बान के भी नहीं आत होता है, कि नहीं लोग मेरे खिलाव है, लोग कुछ तभी मेरा कर देंगे, तो असलिए उनको लोगों से भी मतलब दूर भागते हैं, और इलाज करना बिल्कुल चाहते नहीं, मुझे कुछ नहीं हुआ है, ऐसा होते हैं, उनका इलाज को लाना यह बड़ी समस्या हो जाती तो उनका हम जब लेते हैं, तो दवाई यहां लिया, तो दवाई से ठीक हो जाता है, तो दवाई लेना भी कभी कभी ठीक नहीं होता, तो उसको शॉक टीटमेंट देना भी कभी, जब ज़्यादा ही हो रहा है, तो शॉक टीटमेंट देना भी कभी उचीत रहता है, अब य दवाई कितने दिन देना, तो दवाई उसकी 6 मेने से लेके सालवर्द देना उसको ज़रूरी है, दवाई इसे वो कंट्रोल में थोड़ा आ गया, 15 दिन में, 1 मेने में कंट्रोल में आ गया, तो होता क्या है कि ये लोग दवाई अपने बंद करता ले, तो जो एक्चुली जो सोर से समस्या का मूल रूप जो है बिमारी वो बिरिन में है, वो संदुलन तो हुआ ही नहीं, फिर से वो जोग लेता है, और फिर वो बिमार जैसी के वैसे हो जाते है, इसलिए उसका हिलाज 6 मेने से लेके सालवर्द करना जरूरी है, और हमारे यहां तो ऐसी वेवस्ता है अकुला में, कि यदि रिष्टेदार है, उनको रहना नहीं है पेशन के साथ में, उनको डर लगता है, या उनको अपने गाव में जाके काम करना है, क्योंकि रोजी-रोडी उनके हाथ के ऊपर रहती है, काम करना है, या उनके साथ में रहने के लिए कोई वेक्ती नहीं है, तो हम उसको हमारे पास में रखते हैं रिष्टतार उनको वापस भेते हैं उसका इलाज करके हम उनको वापस लेके जाने के लिए बोलते हैं तो ये भी विवासता हमारे पास में है तो लोगों को कापी सुविदा हो जाती है तो ये मैनिया जो है, इसका इलाज पूरर रूप से संभव है. कभी-कभी ये मैनिया के साथ में, मतलब एक बार वो अच्छा हो गया, तो फिर से साल, दो साल के बाद में फिर से उसको मैनिया आ सकता है. मतलब उनमाद ये हर्षवाई फिर से उसको ये दवरा पढ़ सकता है. या फिर उसको कभी डिप्रेशन का, नेराशा का, खताश का दवरा, उदासिंद्र का दवरा भी पढ़ सकता है. तो ये एक बार हैपर एक बार डाउन, मतलब ऐसा नहीं होना चीए. इसके लिए बूर संतुलन, ये भावना संतुलन की दवाई दिया, तो उसका उपर नीचे होना, सम्मोन ये फिर वो नार्मल रह सकता है. ये सभी लोग, मतलब मैनिया के लोग, हर्षय वायू के लोग जो है, ये पेशेंट है, ये अपनी जिंदगी अच्छी तरह से काटे है, अच्छी तरह से भीताते है, ये उपके एक बार दौरा निकल गया, तो पुरी तरह से अच्छे रहते हैं. तो वो नोगों को सिखाना पड़ता है, थोड़ा सा भी उनको इनली शक आता है, या उनके घरवालों को शक आता है, ये थोड़ा ज्यादा बात करना उने चालू किया, तो तुरन दवाई चालू करना डौक्टर के बास में जाना ज़री है. तो इस तरह से हम इनका इलाज करते हैं आप ये मेरा वीडियो यूट्यूब पे लेख रहे हैं तो मेरी ऐसी आपसी मिलनती है कि आप ये 11 जादा लोगों को शेर करो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो मेरा फेस्बूप पेज भी है उसको भी लाइक करो, शेर करो, फालो करो हमारा वेबसाइट है महां जाके आपको काफी सारी जानकरी मिल सकती है और हमारे जो मिशन है Mental Health for All सब के लिए मानसीक स्वास्ते हैं हमारे पूरे देश में सब को मानसीक स्वास्ते मिले और जोनको मानसीक स्वास्ते नहीं है अस्वास्ते है, मतलब इंको बिमारी है उनका इलाज भी पूरी तरह से होके वो अपना जीवन ज़व अच्छी तरह से बिता सबेंगे इसलिए हम खड़े हैं तो इसलिए ये हमारे मिशन में आपका सहयोथ, आपकी पार्टनर्शिप ज़रूरी है और इसके लिए मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ मुझे विश्वा से कि आप पूरी पार्टनर्शिप आप हमको देंगे So, thank you very much See you, bye Hello आज मैं आपको बच्चों के मानसिक समस्या के बारे में बूलने वाला हूँ जानकर ही देने वाला हूँ पहले क्या था कि लोगों को यह रखता है कि बच्चों को मानसिक बिमारी होती नहीं ऐसा लोगों को लगता है मगर यह सही नहीं बच्चों को काफी सारी बिमारीयां होती है उसमें काफी सारी बिमारीया मानसिक बिमारी होती है या उसका कारण मानसिक समस्या होती है और उसका इलाज है तब मैं आपको बताता हूं कि कोई सी कोई सी बीमारी है बच्चों में होती है जिनको मांसीक बीमारी कहलाते है For example, बच्चों को depression आता है बहुत common है, फाताश होना, निराश होना जैसा बढ़ों को आता है depression वैसा बच्चों को भी depression आता है तो उसका इलाज हम कर सकते हैं, बच्चों को schizofri है नाम की जो बिमारी है, चिन्न मानस, वो बच्चों को भी हो सकती है, मतलब मंत्र की बिमारी, जिसमें बार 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 हाथ धोना, और बार बार साफ सफाई रखना, ये भी दिखाई देती हैं बच्चों को, उसका भी इलाज हम कर सकते हैं, फिर बच्चों को school phobia, मतलब school में जाने की बिमारी, मतलब school में जाने का भय, actually, वो school में जाते हैं उनको भय लगता है, और फिर घर में बठे रहते हैं, तो इसाने बच्चे मेरे पास में आते हैं, अच्छे एच्छे घर के, कि जो बलते हैं, उन स्कूल जाते हैं, और वो स्कूल जाओंगा, तो कुछ तो भी हो जाएगा, उसे कारण हनेक है, ति कुछ बच्चों को बेड़ वेटिंग करने की, मतलब नीन में पेशाप करने की याद बत रही थी, और इसका कारण क्या है, वो पता नहीं है, मगर इसका कारण मांसित हो सकता है, और उसका भी कि हम हंड्रेड परसेंट गैरेंडी से करते हैं, फिर बच्चों को हाकल आने की बिमारी होती है, तो वो बच्चे बूलते-बूलते अटकते हैं, तो इसमें बिमारी होती है, तो ये उसको इसको confidence नहीं रहता, उसके भी कारण अनेक है, और मतलब उसको एक शब्द, एक ला ADHD नाम की बिमारी, Attention Deficit Hyperactive Disorder, ADHD, ये बिमारी में, ब्रेन बहुत हाइपर रहता है, इसमें बच्चा एक जगह नहीं बैट, एक जगह वो बैटी नहीं सकता, वो यहां से वहां जाएंगा, वहां से यहां जाएंगा, वो चीर उठाएंगा, ये चीर उठाएंगा, ये खाना खाने के समय भी एक जगह बैटके वो खाना नहीं खा सकता, और वो इदर से उठाएंगा, इतना हाइपर रहता हो, और वो एक जगह attention दे सकता नहीं, concentration दे सकता नहीं, उसमें प्रॉब्लेम उस बात थे, तो Attention Deficit Hyperactive Disorder, कि कुछ बैच्चों को नाखुन खाने की आरद रहती, कुछ बैच्चों को स्टेज फोगिया, स्टेज के उपर जाने का डर लाती, कुछ बैच्चों को सपने में चिलनाने का, वो बिमार रहती हैं, तो कुछ बैच्चे सपने में चलते हैं, और जाते हो जो भी काम करते हैं, वो काम हो सपने में, चलेंगे वो चलेंगे, नीन में चलेंगे, तो एक बिमारी वो है, थिर कुछ बच्चों को attention, concentration नहीं होता है, उतलब बढ़ाई के समय उनका ख्याल नहीं रहता, attention, लक्षक एंडरी थोना वो नहीं होता, या थिर कुछ बच्चों को भुलक कर अपन क्यालज होती है, वो भूल जाते हैं, जो भी बढ ख्याली नहीं रहते हैं, कुछ बच्चे, मंद बुद्धी के रहते हैं, तो उनके बुद्धी कम है, और बुद्धी कम है, तो फिर वो पढ़ नहीं सकते, या समझ नहीं सकते, उनका जो IQ है, intelligence, intelligence question जो है, IQ, तो वो कम रहता है, कुछ बच्चे उनको पढ़ाई में interest नहीं पढ़ाई में interest नहीं, बाकी जगह हो थुशार है, बाकी जगह हो और सब काम करेंगे, मुelnा पढ़ाई में interest नहीं है, उनको पढ़ने की habit भी नहीं ही, पढ़ाई नहीं है, कुछ बच्चे इतना जाला शोर गहरमें करते है, यां घरमें किस की मानेंगे नहीं, शोर पढ़ाई नहीं करेंगे और बहुत जादा स्टब्बलनेस मतलब मेरी मुर्गी की एकिटा किसा में बूलूंगा वैसे या बहुत डिमांडिंग रहना और वो जो नहीं दिया तो चिल्लाना चीखना जब तक देते नहीं तब तक मतलब बहुत डिमांडिंग का नेचर अग्र के लिए रहने का डर कमरा मतलब वो एक कमरे से दूसरे कमरे में भी जाने सकते घर में इतना डर तो फोबिया की मेरी होती है मानसिक तौरबे चिंदा जाला होने से हिस्ट्रिया की बिमारे भी बच्चों को हो सकते कुछ बच्चों को मिट्टी खाने की आतत रहती है तो मतलब मांसी करन है और उनका इलाज करना वो जरूरी है हम बच्चों का मतलब उसके लिए कोई दवई नहीं है तो उसका हिलाज भी हम कर सकते हैं में जो बच्चों का हिलाज है वो है psychotherapy मतलब उनका आन्स उक्षार करना उनको सूचनाय करना समोह उक्षार करना और जयानातर उक्षार उत्तर हुआ वह हम उनके पालग उनका करते पेरेंट्स का करते, माबापका करते उनको बुलाते, उनको kaunselling करते, और बच्चों की परवरिश कैसे करना? क्या बासचीत करना? किस तरह से बासचीत करेंगे? क्या discipline उनको लगाएंगे, जिसके वजह से वो अझ्छा बरताव करने जालू करेंगे? तो फिरनावी है तो दवाइदो, वह पुरी तरफ अच्छा जीवन उसका बटा सकता है. बंदगुद्धी है तो उसका गोढ़ ईंसे नहीं है, मगर तभी भी बंदगुद्धी कितनी है, बंदगुद्धी कम है उसकी, IQ कितना है, वह इसाफसे उसका, उनके पेरेंट्स का हम काउंसिलिंग करते हैं ताकि वो भी बच्चे अच्छा जीवन उनका बिता सकेंगे आप जो मेरा वीडियो देख रहे हैं ये यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप ये चैनल को सब्सक्राइब करो लोगों के साथ में शेयर करो हमारा फेस्वूक है पेश को लाइक करो हमारे वेब साइट को विजिट करो और आपको काफी सारी जानकरी यहां मिलेंगे तो जानकरी आप लेकिए चाहना स्यादा लोगों को शेयर करो ताकि लोग भी इसको मालूमात मतलब करेंगे इसका इस्तिमाल करेंगे और लोग काभी सारे बच्चे अच्छे हो सकते हैं। तो हमारा जो मिशन है Mental Health for All तो उसका उसमें आपका स्वहयोग होना ज़रूरी है। हमारे पार्टनर बनिये और उसमें स्वहयोग देखे एक नया भारत बनाना है कि हम कोशिश करेंगे। ताकि each and every person, हर एक गठी अच्छा जीवन विता सकेंगा। जो मांजिक होगी है उसका भी इलाज हो जाएंगा। So thank you very much. Hello, मैं आज आपको paranoid schizophrenia मतलग शक की बिमारी इसके बारे में जानकरे देने माला हूं। यह जो है schizophenia, इसको चिन्न मानस भी बोलते है। मतलब मानस जो अपना mind जो है वो divide हो जाता है, चिन्न हो जाता है। मतलब logic जो है, rational thinking जो है, वास्तलिक्ता जो है, उससे उसका संपर्ग नहीं रहे है। तो उसमें आदमी बढ़बढ करना, अपने आप से बातचीत करना, नीन नहीं आना, कोई हरकते करना। तो इसमें यह जो schizophenia बिमारी इसमें काफी सारी बिमारी आएं, यह schizophenia बिमारी के अंदर। उसमें का एक जो है, जो paranoid schizophenia करके, paranoid schizophenia बिमारी, उसके बारे में मैं आपको भी जान कर देने माला हूं। इसमें होता क्या है, कि रेक्टी को शक आता है, और शक उसको हर बात पे, हर लोगों पे आते देता है। शुरू होता है वो एकम छोटी सी बात से, वो बढ़ते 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 वो बहुत बड़ा रूप धारन कर लेता है। तो शक कोंसा है? उसको शक आता है कि वे मेरे बार में लोग बातचीत कर रहें। लोग मुझे देखके हस रहें। या फुलिस मेरे पीछे लगी देगी। फुलिस मुझे एरेस्ट कर लेगी, पकड़ लेगी। तो वो मतलब घबरा के चिप जाता है घरम। उसको रखता है कि अपने बारे में लोग बाते कर रहें। अपने बारे में टीवी में, अपने बारे में रेडियो पे, अपने बारे में अगबार में, कुछ अलग अलग बाते चपी जा रहें। एक दिखा तो इसको शर्गाता है लोगों के अपर, तो इसको घरके वेक्तियों के उपर शर्गाता है, अपने पतनी के ऊपर शर्गाता है, कि इसके बाहर कोई संबंध है, या फिर इसके ये मुझे कुछ लिला के देखी हैं, कई इसके सम्बन्द है, तो मुझे मारना चाहती है, ये इतने मतलब इसमें, मतलब गहरा इसका असर हो जाता है, कि वो अपने पत्ने को बहार जाने देताने, उसका मोगाइल पिस संपर्क है, और बहार कहिना की यह संपर् तो बाहर जाने जाता है उसको घर में बिटा के रख देंगा, कुछ वैक्तिय भी मेरे तरफ एक पेशेंट आया था, वो अपने पत्नी को रात को संकली से भांग के रखता है, तो यह यह रात में कहींती भी जाती है, और संबन्द गर के आ जाती है, कुछ-कुछ लोग तो अ जेहर मिला रहे और मुसे मार डालेंगा, कर फो घर में खाना भी नहींच जाती है, में जो घर के लोगलोग भी शक आता है जो घर में खाना नहीं खालेगा, अपने आसे बना के खालेगा, या बाहर जाके eastern खालेगा, अब इसके साथ साथ लोगों को आवाज भी कान में आते हैं। जैसा ये शक गिचावों का है, उसको बोलते हैं डेलूजन, पैराना है डेलूजन बोलते हैं। वैसे कान में जब आवाज आते हैं उसको बोलते हैं auditory hallucinations, बतला भ्रन, कान का भ्रन हो जगता है। जिसमें उसको आवाय आते हैं की कि दूखो लोग मारने में आए, भी लोग मेरको मारने आते हैं। और वो ररनिंग कॉमेंटरी करके उसको बता रहे कि क्या करते हैं। कि इसको बाता चारा लोगों कोगता है प्र कुछ लोगों आता। कि वो आवाज जो है, वो उसको आदेश दे रहा है, order दे रहा है, कि ये कर, वो मत कर, ऐसा कर, ऐसा कर, ऐसा कर, ऐसा कर, उसको आदेश दे रहा है, उसको पुझा कि वो वेक्ति है कौन, तो उसको मालूम ने कि कौन वेक्ति है, तो मालूम ने कौन है तो, कोई गोलता कि नहीं यह इसको लगता है कि लोगों के विचार इसको मालूम हो जाते हैं, अकसर यह लगता है कि इसके विचार लोगों को मालूम होते हैं, और लोग इसके विचार खीच लेते हैं बहार, और खीच लेके उनको मालूम हो जाते हैं, ऐसा उसको लगता है, मतलब यह पूरी विचार पूरा पका ऐसी होने वाला है यह संची है ऐसा गोलता है और उसको उसके पर विश्वास उसको रहता है अब इसके साथ साथ यह बिमारी बढ़ती है तो पर उसके नीम जले जाती है तो अपने आप बड़़ड करते रहता है पिर उसको लगता है कि नहीं, वो जहां काम करता है, कचेरी में, वहां के लोग उसकी खिलाफ है, वो प्लान कर रहे हैं, वो इसको मार दालेंगे, वो कंप्लेंट करने वाले हैं, इसकी तंका रुख देने वाले हैं, या उसकी मतलब प्रमोशन जो बढ़ती, वरदरी रुख कोई अपना पिछा तो नहीं कर रहा है, कोई देख तो नहीं रहा है, और मतलब इसना डर रहा होगा इनसान को रहता है, तो खाना टाइम पे नहीं खाना, नीम नहीं लेना, समय समय पे नाना नहीं, और एकदम ऐसा उसका, मतलब देखना भी जाता है तो उसका बाल बड़े है कि उसको रखता है कि अपने बारे में बाते कर रहे रहे है का उख साजीश कर देँ, उनको जगडने जाता है मारा पिट कर देगा जगडनेगा और य случае उसको लगता है कि अपना प्थेवालन, आपने अस 친кольिफर्फर्ट ऑफ पड़ोसी अिसरा अनसे चान थे जजडनेगा अल गलक हरकते वो करते रहता है। यह जो बीमारी इसका इलाज है। जितना जल्दी इलाज करोंगी उतना जल्दी वो अच्छा होने की संभाव है। होता जा है कि घर के लोग यह बुलते है किकिनी ए चुदड़ा शकीला है। यह शक निकल जाएगा। उसका शक धूर्ण करने की कोशिए करते है। उसको समझाते हैं। और वो समझता नहीं। वो शक ढ़ते व भरते बढवती ना हो पर सॉच्छ के पास में इसका इलाज करना, दवाई या लेना, और दवाई यहादी दवाई लेता नहीं है। उसको लगता कि ने दवाई भी कुछ तभी मिलाया है तो दवाई में लूंगा नहीं, तो दवाई लेंगा नहीं तो फिर उसको कभी-कभी इंजेक्शिन देने पड़ेंगे, वो भी लेता नहीं है तो उसको डिस्ट्रेंग करना पड़ेंगा, पकड़ना पड़ेंगा, इसक अब जब बहुत गंभिर अवस्ता में जब ये उसका इलाज हम करते हैं, तो दवाईयों से जब बहुत जादा रा तो शॉक टीटमेंट से इसका इलाज होता है, या इक बार वो शान होने के बार में, ज़रा समझ उसको आती है, फिर जड़ा विचार भी उसके शान्त हो जाते हैं तो उसमें उसके साथ में बात्चीत कर सकते हैं, मौने और असके थोस नियुदों चुए अन्र mix ऑल शिंवें थिंुकर। इसमें छे मैने से लेके साल बर तक दबाई लेना जरूरी है ये लोग है ना पहले से ही जैसे उनका सवाँ जो है ना ये पहले से उसका शकेला सवाँ है तो पहले से उसको लोगों ने ठपा मारके रखाए ये शकेला है तो शकेला सवा के लोगों को यह बिमारी होना ज्यादा संभव है तो इसलिए होता कि शकेला सवा और यह बिमारी यह लोगों को समझ में आती नहीं तो थोड़ा भी उसके रेगुलर मतलब जो डेली रूटीन है रोज मरा की जिंदगी में उसका थोड़ा भी गड़बड हो रहा है, थोड़ी सी भी गड़बड हो रही है, तो उसको मनोची की सक्रिट पास में जाके उसका हिलाज करना ज़रूरी है, और यह पूरा अच्छी जिंदगी अपनी बीटा सकता है। हमारा से मानना है कि इस तरह की लोग जो इस तरह की बीबारी जो है, इनको जो इनको बीबारी है वो अच्छी हो सकती, उसको अच्छा करना ज़रूरी और आपने, तो आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, यूट्यूब के ओपर या और कहीं आप मेरा वीडियो देखते हैं, त ये चैनल को सब्सक्राइब करो, शेर करो, ताकि जादा से जादा लोगों तक हम पहुचाएंगे ये मेसेज, और जादा से जादा लोग इसका इलाज करेंगे। आप मेरा Facebook पेज जो है उसको भी आप लाइक कर सकते हैं, आप मुझे Facebook को लाइक करो, मतलब Facebook फ्रेंड बनो, YouTube चैनल को लाइक करो, हमारी वेबसाइट है, वेबसाइट पे भी आपको अलग-अलग, मतलब काफी सारी जानकारी आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे, और वो आप वेक्ति मानसी ग्रूप से सक्षन होना चाहिए, और उसको मानसी भीमारी से मुझत होना चाहिए, विज हमारा मिशन है, उसमें आपका हाथ लग जाएंगा और आप हमारे पार्ट्नर बन जाएंगे, तो थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, चीए. हलो, आज में भी आपको 6 बीमारियां जो हैं, लेंगेक समस्या हैं, उसके बारे में जानकर ये देने माला हूं. शेक्स बीमारियां जो हैं, लेंगेक समस्या हैं, वो अक्सर, जादा तर नहीं आती हैं, लोग उनका जो कारण हैं, वो मानसीक समस्या, उसका कारण होता हैं. अगर होता क्या है कि ये बीमारियां, इंको होती हैं, वो मनोचिकी स्थर के पास में आते नहीं, वो इदर गुंदर है थे, तो मैं आपको बता हूंगा कि इसमें कोंसीकोंसी बीमारियां आती हैं, जिसके लिए वो वेक्ती हमारे पास में, सैकेट्रिस के पास में, मनोचिक तो इसमें लोग हमारे पास में आते हैं हस्त मेथून की तो उनको हस्त मेथून की आपित लगेगी मास्टूबेशन मतलब हाथ से क्या हुआ मेथून वो हस्त मेथून तो इनको भिमारी क्या होती है कि ये हांद से शिस्न के ऊपर घर्षन करते, उनको अच्छा लगता है और वो घर्षन करते करते उनका विर्या बहार निकलता है अभी हमको हमारे मतलब कल्चर में समस्कुर्थि में ऐसा बताने रहा है कि विर्या नाश ये जो है इस तरह का विर्या नाश जो है उसके वज़े से कमजूरी आती है तो हस्तमेतुन की वज़व से कमजुरी आती नहीं है, ऐसा हम बारबार बुझे रहे हैं। हस्तमेतुन जिने नॉर्मल प्रकिय है। और उसका कोई इलाज नहीं है। जो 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 कि नॉर्मल है तो इलाज क्या करना है। यदि वो उसकी हैबिट हो जाती है। रस्तमेतुन की, मतलब आदद गिर जाती है। और उसके इमाद में वहीं बारबार आता है। तो इसका इलाज हम कर सकते हैं। तो इलाज करना जरूरी होता है। फिर दुसरे हमारे पास में जो लोग आते हैं। वो आदय है कि राट में वीर्य पात होना। और कपड़े खराबना। और रहाएगि शादी के पहले वीर्य पात होना यह बहुत ही नहिसर्गी है। इसमें कोई गलत नह नहीं है। कुकि वीर्य जो है अपने शरीर में 400 वर इन Tort तयार होते रहते है। अब या शादी होई नहीं है, वो सेक्स संबन प्रस्ता पिक करता नहीं है, अब लग शादी ही नहीं तो, अब फिर उसके वज़ा से जो तयार हो रहा है भी है, तो वो ओर्रफलो हो जाता है, और ओर्रफलो हने के कारण उसके कपड़े खराब हो जाता है, तो उसको हम बोलते नॉप्चरनल एमिशन्स, सपन अस्ता या सपन दोष, सपन दोष, यह भी बिमारी नहीं है, इसको कौंसिलिंग करना जरूरी होता है, इससे कोई कमजोरी आती नहीं, फिर तीसे ही बिमारी हमारे कर जो लोग आते हैं, वो इसलिए आते हैं कि हमको नपो सा कत्व है, मतलब शि शिस्ण में कमजोरी होने के बहुत सारे वज़य है, मेजोर्टी जो है, पतलब 40 साल की उमर के पहले, यदि उनको समस्या आती है, तो यह समझो लो, कि वो, साइकोलोजिकल ही है, मनों, मन के ऊपर, टेंशन आने के वज़य से, या मांजिक समस्या के वज़य से, उसको मतलब जो तकलिव होती है कि वह शिस्न का कड़क पना नहीं आना या वो लेंगीक सम्मन प्रस्तापित करने योग्य शिस्न भणा नहीं होना और इसके वज़से वो उसको नपन सकत्वा आता है और उसके वज़से बीमारी उसको ऐसा लगते हैं कि वो शेक्स नहीं कर पाता है तो इसका जो कारण है वो हमको कारण लेखना पड़ता है कि कारण कौन से कारण से हुआ है कोई कारण है तो कारण का इलाज करो और कोई उसका कारण नहीं मांसिक कारण है तो उसका वैसा इलाज करना चुरूरी है तो चवथा जो मेन हमारे पास में जो लोग आते है वह शी में उसको गिरेपात हो जाता है, और इसके वज़े से उसको, मतलब दोनों को, निया भीपी को, दोनों को, सेक्स में इतना संतोष मिलना चे उतना संतोष समाधा नहीं मिलता, तो इस ये चार बड़ी-बड़ी जो तकलिव है उसके वेसे लोग आते हैं, फिर हमार पास में लो लड़का बोलता है कि मैंने तो ये जो है महिथुन किया, समाधा नहीं किया, लड़की बोलती है नहीं इसने नहीं किया, और फिर उनका जंजट जगड़ा शुरू हो जाता है, और वो हमारे पास में आते हैं, तो ऐसे अलग-अलग समस्या हैं, सेक्स की हैं, लेंगिक समस् प्यार उसका हो जाता है, और वो उसको समलिंगी सेक्स करने में ही, मतलब लड़का लड़की से सेक्स करेगा, या लड़की लड़की से सेक्स करेगा, उसको लेस्बियन, लेस्बियन बोलते है, वो करेंगे और वो इतना प्यार में हो जाते कि कभी-कभी वो शादी भी नहीं मतलब इतना प्यार होता है और वो यह नहीं करते हैशा अपस में इतना प्यार होता है को रहते हैं या लड़े सात में रहते हैं जो सेक्स करते है तो यह homosexuality है, तो ऐसी अलग-अलग बीमारी है, और फिर कमजोरी इसके जो आती है, उसके लिए कास्य लोग आते है, कि वे हमको यह विमारी है, और इसके वैसे कमजोर हम गोय है उसका इलाज कर दो. फिर कुछ लोग इसलिए आते हैं, कि वे हार्ट अटक आ गया, और हार्ट अटक आने के बाद में, मतलब रुदे विकार हो गया, उसका रुदे का घटका आ गया, दिल का दोरा पड़ गया, उसके बाद में अभी सेक्स में कमजोरी आ गया, या उसको उनको diabetes है, मतलब शुग मैं एक अलग वीडियो में, सेपरेट अलग-अलग बीमारियां लेके, मैं आपसे बात्चित करूँगा, ताकि आपको उसका डीटेल ग्योरा मिलेंगा, और उसमें जो भी आपको जानकर जाएगे, वो तुरी मिल सकते हैं, हमारा उत्तेश है है कि ये बीमारी के वज़े से और जो लड़की लोग शादी के वले खुटकुशी कर लेते हैं, ऊशिए कि uteहि एक से सेक्स मीं अपको जीवन, एक सेक्स के लायक नहीं हूँ, शादी करता हूँ, या कि या शादी करने के भाद में भी खुटकुशी कर लेते हैं, तो इसमें उनका अपको बॉला करते है तो वो पूरा अपना जीवन अच्छा जी सकते है, अच्छा बिता सकते हैं, क्योंकि एक दिल का दोरा पढ़ गया, तो एक बार लोगों को चलेगा, मैं अगर आप सेक्स नहीं कर पाते, ऐसा इनको मालूम पढ़ गया है, ऐसा उनको विमारी हो गई, तो सेहन नहीं कर सकते है तो मेरा ऐसा मानना है कि आप तो ये वीडियो देखी रहें, तो ये वीडियो आप जार जार लोगों के साथ में शेयर करो, मेरे वीडियो के लिए जो यूट्यूब का चैनल है, उसको आप सब्सक्राइब करो, मेरा अप फेस्बूक है उसका पेज लाइक करो, सेक्सराजी का और हमारी वेबसाइट है, उसमें भी जाके आप और ज्यानकरी ले सकते हैं, अधिक ज्यानकरी के लिए आप मेरे को मुझे संपर्क कर सकते हैं, और यही मैं इतना ही करूँ कहूंगा कि हमारा जो मिशन है, मेंटल हेल्फ और आल, सबके लिए मानसिक स्वास्तिया, इसके लिए आपकी सहायता जरूरी है, आप हमारे उसमें पार्टनर बनिये, और ज्यादा से ज्यादा लोगों तो गिये, जो हमने आपको इंफर्मेशन दी, जानकरी दी, वो लोगों को तक हो चाहिंग ऐसा मेरा भि आज मैं आपको नशा नुक्ती के बारे में कुछ बोलने माला हूँ, तेशली शराब के नशा, जो शराब कि ना कि कोई गलत नहीं है, एक तरह से देखाया है तो, क्या आज हमारे समाज में, हमारे देश में, जो पुरुष है, पुरुषवर्ग, लब में, जो उमर 15 साल से 65 साल करें, तो ये 15 से 65 साल के बीच वाले जो पुरुषवर्ग है, इसमें कम से कम, 50 प्रतिशत लोग ऐसे कि जो कभी ना कभी अपने जीवन में शराप की टेस्स लेतेए हुत अलग अलग हो या और कोई शराप का प्रता है, उस की टेस्ट लेते रहे हुतते, कभी ना कभी साथ सोचल फंट्शन में उब कोई बड़ा function है, इस सॉसाइडी का, तो सोशल फंक्चन में दोस लोग जमाऊ जाते हैं गैधरिंग है, स्निया सम्मिलन है या कोई बड़ी पार्टी है तो उसमें भी लोग वो बेट पार्टी करते रहे शरब की पार्टी करते है लग नामेज लेना, मामसारी, खाना खाना और शराब लेना है तो बहुत ही नॉर्मल है कहीं-कहीं समाज में तो ऐसा है कि यदि उनके शादियों में यदि आपने मामसारी, मामसार, मामविच, टिकन या मेटन और शराब, ड्रिंग्स नहीं दिया तो वो बहुत गरीब लोग है या वो समाज के खिलाफ है जो बद्रद है, जो है क्लचर उसके खिलाफ हो아एसा मान जाए दो आपने के सोशल ड्रिंकिंग-म्लोग करते में उसमें कोई प्रॉब्लम है जैस और सरकारने उसके लाइसन मोими yardım । रिस्टॉरांगों करे ग। तो इस नहीं से एक वेक्टी उसका आदी बन जाता है उसका addict बन दाता है मतुलब छे वेक्ति जो है छे वेक्तियों में से एक वेक्ति मतलब 16 परसंट जो लो है जो आप निमalis भी जो in में प्रेंट्र्क, जो तैक जो है वो कभी बी बीछ उसमें का एक वेक्ति मतलब सब्लब सब्ल siaसल एक थे शुober सब्लाइब में तो 60-60% प्रतिशल लोग शराप पीते हैं, जो हाड़ वर्क करते हैं उसमें भी यह हालत है, तो इसमें पीना कभी-कभी social drinking करना कोई गलत नहीं है, तो उसका आधी होना गलत है, उसमें होता गया है कि शराप पीते हैं, तो शराप का असर पूरे बदन पे होता है, मस्तिश काम नहीं करता बराबर, मतलब वो concentration नहीं कर सकता, शराप में बहुत कुछ बाते करेंगा, बड़बड़ करेंगा वो शराप पीने के बाद में, उसके मन के खिलाप हो गया, तो जगड़े मोल लेगा, और कापी सारी शेरिक बिमारी, शेरिक बिमारी, बदन की बिम वो शराप भी नहीं चलू कर देगा, उसमें लिवर एक खराब हो जाता है, और लिवर यासाम बोलती कि वो headmaster, अपने body का, अब लिवर खराब हो गया, तो बाकी भी शरीर के अंदर के सब जो organs है, अललललल, तो वो भी उसके जरिये फिर खराब होना चलू हो जाते है, जब हाथ थर थर करना चालू हो जाते है, और उसको शराब की इतनी जूग लगती है, कि शराब पिये विना उसको यम देगा, तो वो ऐसा करने लगता है, उसको काम नहीं कर सकता है, वो आगे बढ़ी सकता है, कोई काम करने कि उसको परोत बूले हैं, आख फिर शराब पीने हो में इसलो जाते और नामर हो जाते हैं, saako driver काना, और तो धुरॉउब केbaumellsदे लिएरा के 형s, पूतके म क्षराप इलेना ड्राईवं निंदीन. जो काम कर रहे हैं इतने हैं उप आप धी किज़्वात रेंड़न का ना हैं, डिन हे चालूं देना हैं, तुकि वो आंसिक रूप से, शारीन रूप से और ब्रेन के जरीए उसके उपर बहुत ही dependent हो जाते है। अब यह शरावेदी पितेने तो कुछ लोगों को इनी सारी घवराण, बेचेनी होती है। तो कुछ लोगों को फिर्स भी आती है, जटके, मिल्की की बिमारिया, मतलब पीतेने, कुछ लोग पिये ने तो पागर होता है। कुछ लोग ज़्यादा पीने के बाद में साल, दो साल, तीन साल के बाद में उनके ब्रेन के उपर असरना चलो हो जाता है। ज़्यादाश नहीं रहती। और ब्रेन के उपर असर होने के बाद में वह भी बागर होता है। कुछ लोग ऐसे होतें कि 12-20 साल से पी रहे हैं वह уइस कुछ नहीं है, और वह कांपी सालह पैसा उसमें बरबाद कर चुके है। काम पर जातें नहीं, तुठियां लेते हैं तALL खाती नहीं है। फिर्थन्दा बरबाद हो जाता है। और दिरे-धिरे जढ़े पागतिया उंकी शुरू हो जाएंगी। सब्सक्राइए गर में जंचना जगड़े हो जाता है। घर में जंचने जगड़े हो जाता है। पिससे पर्टी नहीं है। जादा पिनेके बाद में भू भंभ कहामेंगे। उल्दिया हो जाएंगी और फिर खाना नहीं खाया तो फिर अलग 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 उनको होना शुरूर हो जाते है। अर जो शराब ही उसको हर वेक्ति को ऐसा लगता है कि मैं तो क्या एक मिरिट में शराब छोड़ गूँगा। मेरे दिमाग में आ जाएंगा तो एक जिन में शराब छोड़ गूँगा। ऐसा बोलते रहे तो शराब शोड़ने को उनको दिमाग में आते हैं। जो कुछ लोगोैए से बोलते हैं कि नहीं हमने पिछले साल में चार मीने डिनी चोड़ दशुड़ आठेगा तो मैं डिनी चोड़ सकता कभी भी मैं एक दिमाग में लूगा न में जुड़ हो लिक है और अशुजन दिनी गोलते हैं कि शराब ही हो न नशया करना नशा नशा आधी हो जाना ये पुरी जिंदगी बिमारी है जिसा शुगर की बिमारी होती है और एक बार बिमारी हो गई तो जिंदगी बर डियाबिटिक रहता है पर एक बार वो अलकोलिक हो गया एक बार वो शराबी हो गया तो जिंदगी बर वो बिमार रहता है क्यों कि ए एक बार भी छोड़ दिया, तो continuously कायम उसके उपर watch करना, देख रेक करना बहुत ज़रूर ही है, ताकि वो शराप फिर सी पियेगा है। तो इसका इलाज क्या है, एक तो उप खुद व्यक्ति कभी आता है हमारे पास में, कि मेरे को शराप छोड़ने का है कि बहुत ही अच्छा है, तो इसका इलाज करना बहुत ही आसान है, कि वो खुद बोल रहा है कि मेरा इलाज करना है। दूसरा, काफी सारे वेक्तियों को लाया जाता है जे बरवस्ति पापर पकड़ें, उनको शराब पिला पिला के हमारे पास निला, इसकी शराब छुड़वाओ, अब ये वेक्ति का इलाज करना बहुत कढ़ी हो जाता, क्योंकि उसको पहले मोटिवेट करना, शराब छोड़ उनके लिए उनके घर के लोगं हमारे पास में आते हैं, दूवाओं लेके जाते हैं और उनको बिना बोले, उनके अनाज में, खाने में, या दूद में, काया में भी कोई भी शराब, मतलब शर्बत में उनको दू़ए पिला के उनको शराब से मुक्त हो सकता ऐसे कि शराब लिया है दवय के उपर उनको उल्टियां आना शुरू हो जाती है और उल्टियों से इत्ते परशान होते हैं तो उनको देरे देरा ऐसा लगने लगता है कि भई अब आज कर शराब कीता हूं ना तो उल्टियां होती है इतली ओशराब खोड़ादे है कुछ लोग शराब चोड़ना पकड़ना चलू रखता है को छरफ चोड़ गयार हो दवय बंदने कर में डवय शुरुआ पड़ना पड़ता है साल दो साल वो दभ्य जेदो जो लोग खुद्धों के लज वतै उनको तपास के उनका लिवर खाल जो उसके लिए दवाई, पेट में हल्जर वगरे हो गए, ऐसी डिटी है तो उसके लिए दवाए, नीद में आथी उसके लिए दवाई, उनको फीट आ रहे है तो उसके लिए दवाई, कुछ लोग बहुत शक करना चालू करते शराबिया उसे पर उनका खास तौर पत्नी के उपर शर्फ होता है कि मेरे पत्नी आशकल मुझे सपोर्ट नहीं करते मेरे तरब देखते नहीं है वोता कही है कि शराब से उसकी सेक्स की इच्छा बढ़ती है अब जिक्तिकों लगता है कि तेखो यह कहीं बाहर जाती है इसलिए मेने साथ में वह सम्वन रखती है पत्ने के पर शहार करना चालू कर देता है पत्नी को घर में मुझकिल हो जाते है तो भी फिर उसके लिए दवाही दना पड़ता है, तो फिड आत flavored jadi, फिट के लिए शक अगोग के लिए नीम नीम के लिए भूप ने तो भूप के लिए मतलब ऐसा पुरा उसका इलाज करके विटामीज दना पड़ता है कि काफी सारे vitamins शराप्पिने के बाद में कम हो जाते है तो इसको vitamins दना पढ़ता है और फिर उसका उसके बाद में मांसुचा करें मांसर जा मतलब फिर से आगे वो शराब ना चालू करें, इसके लिए साइको तेरपी, सम्मून रुक्चार, उसको सम्मून की अवस्ता में जाके उसको भी विजुलाइज करने लगाना है, कि वही उसको क्या वादा है कि शाम हो गई, कि उसके पहर अच्छाना को शराब की द करना करके वो उसको फैक्टिस करवाना है, ताकि उसका जो कंडिशनिंग हो गया है, तो एक एंगर बढ़ गया है, कि वही शाम हो गई, वही बार के तरफ जाना, वो सिधा घर पर आना चाहिए, उसके लिए उसको सम्मून रुक्चार में, सजेशन सम्देते रहते हैं, सम् ज्यंजट रहा जहगडे रहते हैं, उसको कोई ट्रस नहीं करता, ताकि सम्दोगे लोग उसको नैसी ने सिरे से तरीके से सुने, तो मां सन बां दे, कि वो उसको शलाया करके सुनेंगे, तो पीटे कभी सुधुए gueर के लोगों नहीं बूलना जेए, कि नहीं हम को श्रा क पाल रहें तूर नहीं शराब लिया, फूर खोड़ दिया है, वह पक्का है कि शराब चोड़े हैं, अगर घर के लोग उसको यानक उसके टोकेंगे, नहीं तूर बता कि तू शराब पीके नहीं आये, अभी पैसे की इसको बोला तभी आ ठीक है, तो उसको financial support करना वो जरूरी है, तो उसकी नोकरी जले जाती है, रहना बैट जाता है, यहना तो उसमें उसको support करना वो जरूरी है, और फिर दवाईया काफी दिन तक लेना, family therapy करना, family का अब लग कोटोमी को उच्चा, उसके घर के लोगों का साथ में बैटकी उच्चा, ति में सुगधुख एक दुसरे को बाटते हैं, और एक दुसरे को शराप छोड़ने में, और शराप छोड़ने के बाद में, maintain करने में एक दुसरे को support करते हैं, तो वो अल्कॉलिक एना नहीं मसमी जाते हैं, और यह psychotherapy मान सोब चाह रही है, कम से कम साल दो साल चालू रखना क तो इसलिए उसके उपर time watch रखना, उसको support करना को जुरूरी है, पहले है जाते शराप पिना उसको आदत है, अब यह सब को मालूम है कि शराप की नशा, नशे खुर होना, अल्कॉल, एडिक्शन एक psychological बिमारी है, यह तो जीन्स में कुछ प्रमाण में आ सकते हैं, और सीखा हुआ है, तो जब ऐसा है कि घर के लोगों का support होना, उसको support करना को जरूरी है, फो लेक्टी को, तो support करने तो इसकी बिमारी हर्दं के लिए अच्छी रहेंगी, तो यह बिमार है, लग उसको मांसिक बिमारी है, और इसके लिए मनोचिकिसक का इलाज होना जरूरी है तो मुनों चिकित्सक के पास में ले जाना, उसका इलाज करना, हमारे पास में लोग क्यों नहीं आते, तो बोलते नहीं, रॉक्टर के पास में गए, मैं के बागल हूँ, मैं तो कभी भी छोड़ सकता हूँ, मैं बागल जड़ी हुआ, अरे भाईया तो बागल नहीं है, मगर शराबी होना और रोज शराब पीना बेवर्श होने तक या रस्ते पे गिलने तक शराब पीना रोज भिमारी है और आप दियो उसको रोग सकते नहीं है तो उसका इलाज करना भी जिदू ही है तो मेरी ऐसे आप से प्राथना है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों तब यह मेंसेज्या पहुंच आए ज्यादा मुटत लोग हो सकते हैं अच्छा जीवन वो जी सकते हैं तो मेरे YouTube पे काफी सारी मनोविकार के बारे में काफी सारी जानकारी हैं काफी सारी वीडियो हैं ता आ उसके उपर जाओ उसको विसिट करो वहांसे भी आपको जानकारी मिल सकती है आप हमेने mail भेशे भेशके हमको संपर्ख कर सकते है call करके संपर्ख कर सकते है और आ 유आ कि एप्जिल्दमें इतने भी बिलोह है जो आप आदी है उनको आप सपोर्ट चर्के उनका इलाज करके, वो एक सामन्य जीवन जीएंगे, अच्छा जीवन जीएंगे, उसके लिए आप स्टैंगे. So, मैं यहां रूपता हूं. Thank you very much.